नमस्कार दोस्तों आप देख रही है रिपोर्ट्स इंडिया क्रिस गेल अपनी धाकड बलेबाजी के लिए जाने जाते हैं उनका कूल अंदाज भी लोगों के बीच खासा पसंद किया जाता है लेकिन इस बाहुबली क्रिकेटर ने पाकिस्तान को लेकर ऐसी बात बोल दी कि आप अपनी हसी नहीं रोप पाएंगे क्रिस गेल ने पाकिस्तान को दुनिया के सबसे सुरक्षित देसों में से एक बताया है गेल ने मीरपुर में समधाताओं से कहा पाकिस्तान दुनिया में सबसे सुरक्षित स्भानों में से एक है पाकिस्तान का कहना है कि वो खिलाडियों को रास्टपति स्तर की सुरक्षा देंगे जिससे आप सुरक्षित हातों में है मेरा मतलब है कि हम बांगलादेश में भी अच्छे हातों में है अब आप सोचेंगे कि ये भला क्यासे हो सकता है तो जनाब वो Chris Gayle है, कुछ भी बोल सकते है और बोलने के पैसे थोड़े ही लगते है आतंक वादियों और दहसत करदों को अपने दामात की तरह है रखने वाला पाकिस्तान सुरक्षित कपसे होने लगया ये तो उपर वाला ही जाने दाउद इब्राहिम जैसे डॉन का घर है पाकिस्तान ऐसी जगे पर Chris Gayle खुद को सुरक्षित मानते हैं तो उनकी हिम्मत की दाद देनी होगी गेल इस वक्त बांगलादेश में है और बांगलादेश प्रीमियर लीग बीपियल में चटोग्राम चैलेंजर्स की तरफ से खेल रहे है आपको बता दें कि साल 2009 में पाकिस्तान गई स्रिलंका की क्रिकेट टीम पर हमला हुआ था जिसके बाद यहां दूसरे देश की टीमों ने क्रिकेट खेलने से मना कर दिया था हाल ही में पिछले 10 सालों में स्रिलंका पहली ऐसी टीम बनी जिसने टेस्ट सिरीज के लिए पाकिस्तान का दौरा किया पाकिस्तान में टेस्ट सिरीज के दौरान पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीसीबी के अध्यक्स एहसान मानी ने कहा था कि पाकिस्तान सुरक्षित है मानी ने कहा हमने साबित कर दिया कि पाकिस्तान सुरक्षित है अगर कोई यहाँ आना नहीं चाहता तो उनको साबित करना चाहिए कि ये असुरक्षित क्यों है मौजूदा हालात में पाकिस्तान के मुकाबले भारत में सुरक्षा का मामला ज़्यादा गंबीर है एहसान मानी ने आगे कहा पाकिस्तान में स्रिलंका के सफल दोरे के बाद सुरक्षा को लेकर किसी को भी संदेह नहीं होना चाहिए ये पाकिस्तान में टेस्ट क्रिकेट की बहाली के लिहाथ से बड़ा कदम साबित हुआ पूरे विस्व में पाकिस्तान की 26 सुधाने में मीडिया और दर्सकों की मुख्य भूमिका रहेगी अब PCB ने बांगलादेश को 3 T20 और 2 टेस्ट मैचों के लिए आमंत रित किया है आज इस रिपोर्ट में बैस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले रिपोर्ट्स इंडिया की खबर